आज मैं बना रही हूँ मटका कुल्फ़ी आसान तरीके से। इसे आप जब चाहे बना सकते हैं और बहुत ही अच्छा होता है इसका टेस्ट। मैं हूँ प्रियंका, आप सभी का स्वागत है मेरे चैनल पर। तो आज मैं बनाऊंगी कस्टर्ड वाली आइसक्रीम। इसे आप मटका कुल्फ़ी भी कह सकते हैं। तो चलिए इसे हम बनाते हैं। यहाँ पे मैंने एक बर्तन लिया है, इसमें मैंने हाफ लीटर दूध लिया है। दूध फुल फैट होनी चाहिए, आप कोई भी ब्रांड का ले सकते हैं। उसके बाद दूध को गर्म करना है। दूध जब हल्का गर्म हो जाए तो थोड़ा सा दूध एक कटोरी में निकाल लेनी है। तो कटोरी वाले दूध में दो चम्मच milk powder रखना है और दो चम्मच custard powder रखना है। Custard powder मैंने वनीला फ्लेवर का लिया है। सभी चीज़ों को आपस में अच्छे से मिक्स करनी है। हल्का सा गर्म दूध रहेगा तो अच्छे से ये मिक्स हो जाएगा, इसमें कोई भी लम्स नहीं रहेगा। अब इसमें एक चुटकी कलर रखनी है, फूड कलर ले रही हूँ। तो येलो कलर की है आइसक्रीम, अच्छी येलो बनेगी। तो सभी चीज़ों को आपस में अच्छे से मिक्स करके इसे साइड में रखना है। और दूध अच्छे से उबल चुकी है। अब इसमें मैं चीनी रखूँगी। वन फोर्थ कप मैं चीनी ले रही हूँ। चीनी आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग कम या ज़्यादा रख सकते हैं। सभी चीज़ों को आपस में मिक्स करूँगी। उसके बाद Vanilla essence की पाँच से छः बूंद रखूँगी। सभी को आपस में अच्छे से मिक्स करनी है। वनीला का अच्छा सा स्ट्रॉन्ग फ्लेवर आएगा आइसक्रीम में। उसके बाद जो कस्टर्ड मैंने घोला है उसे अच्छे से फिर से एक बार घोल कर दूध में मिक्स करना है और इसे लगातार चलाते हुए पाँच मिनट तक पकाना है मध्यम आंच पर। तो इसे लगातार चलाते रहे, नहीं तो तले से ये लग जाता है। तो देखिए सात मिनट हो चुका है, अच्छे से ये पक गया है और ये गहरा भी हो गया है। अब गैस को करना है बंद, ये तैयार हो चुका है। अब इसे पूरी तरह से ठंडा होने देती हूँ। तो देखिए ये ठंडा हो चुका है और कितना गहरा भी हो गया है। अब इसे मिक्स करना है, अच्छे से इसे ब्लेंड करनी है। तो हैंड ब्लेंडर का यूज़ कीजिए और इसे अच्छे से आप मिक्स कीजिए, या फिर इलेक्ट्रिक ब्लेंडर से इसे पाँच से छः मिनट तक ब्लेंड करते रहिए। अच्छे से ये मिक्स हो जाएगा और एक स्मूथ बैटर बनके तैयार हो जाएगा। या फिर मिक्सी जार का यूज़ कीजिए, दो से तीन बार या तीन से चार बार अच्छे से मिक्सी जार में इसे चलाइए तो स्मूथ बैटर बनके तैयार हो जाएगा। तो यहाँ पे मैंने इलेक्ट्रिक ब्लेंडर का ही यूज़ किया है, अच्छे से इसे स्मूथ बना लिया है। तो अब ये आइसक्रीम जमाने के लिए तैयार है। यहाँ पे मैं प्लास्टिक का डब्बा ले रही हूँ। इसका ढक्कन अच्छे से बंद हो जाता है। एयर टाइट डब्बे का यूज़ कीजिए, आप स्टील का भी ले सकते हैं जिसका ढक्कन टाइटली बंद हो जाए। तो सभी को रख देनी है। तो यहाँ पे मैं फैमिली पैक में बना रही हूँ, तो एक बार में ही इसे रख दे रही हूँ और अच्छे से ढक्कन को टाइटली बंद कर देना है। और इसे रात भर के लिए आप फ्रीज़र में रख दीजिए, छः से सात घंटे तक तो फ्रिज में आई मीन फ्रीज़र में इसे रखना ही है। तो पूरी रात के लिए मैं इसे रख देती हूँ।
तो देखिए पूरी रात मैंने रख दिया था और ये अच्छे से जम चुका है। तो अब इसे ओपन करके एक प्लेट में निकाल लेती हूँ। तो साइड से हल्का सा दबाएंगे तो ये आराम से निकल जाएगा। आप चाहे तो कुल्फ़ी वाले जो मोल्ड आते हैं उसमें आप जमा सकते हैं, बहुत ही अच्छे से जम जाएंगे उसमें। बहुत लोगों की शिकायत होती है कि जब हम मतलब Icecream को जमाते हैं उसमें क्रिस्टल आ जाती है। अगर आपको ऐसा लगता है कि क्रिस्टल आ जाती है तो पहले तो बैटर को स्मूथ कीजिए और अगर लगता है फिर भी आप उसमें क्रिस्टल आती है तो आप Icecream को दो घंटे जमा कर उसे एक बार फिर से मिक्स करें और फिर से इसे छः से सात घंटे के लिए आप जमने के लिए रख दीजिए, क्रिस्टल नहीं आएंगे। वीडियो अच्छी लगे तो like share subscribe.